हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं next problem dsa cracker sheet graph category से जो है BFS. तो आज हम बात करेंगे Breadth First Search के ऊपर कि कैसे हम ग्राफ को ट्रेवर्स करते हैं यूजिंग the BFS algorithm. ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। तो let's move on to the problem और देखते हैं प्रॉब्लम है क्या। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि BFS Breadth First Search के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो बेसिकली दोस्तों ये एक तरीका है ग्राफ को ट्रेवर्स करने का। जैसा हमने पिछली वीडियो में ग्राफ, बेसिक्स ऑफ ग्राफ के बारे में बात करी थी, तो हमने समझा था कि ग्राफ को ट्रेवर्स करना है, किसी भी डेटा स्ट्रक्चर को अगर आपको प्रोसेस करना है so you have to know कि how to traverse, how to process the data of the given data structure. ठीक है, तो उसी ऊपर हम बात करेंगे कि एक तरीका है Breadth First Search, एक दूसरा तरीका होता है डेप्थ फर्स्ट सर्च, उसके ऊपर हम अगली वीडियो में बात करेंगे। बट आज हम बात करने वाले हैं Breadth First Search के ऊपर। तो बेसिकली ग्राफ के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ड्रॉ कर लेते हैं एक ग्राफ अपना एग्जाम्पल के लिए। तो एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ कि एक वर्टेक्स है हमारे पास। बेसिकली हम टोटल हम फोर वर्टेक्स का एक ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, तो एक ग्राफ है ये हमारे पास, सिंपल एक ग्राफ हमने मान लिया है फोर वर्टेक्स का, और जिसमें फोर ही हमारे पास एजेस हैं। तो बेसिकली हमें बात करनी है कि हम कैसे इसको ट्रेवर्स करने वाले हैं using the breadth first search. तो for breadth first search first we have to declare a adjacency list of the graph. तो adjacency list अगर हम बनाते हैं तो वन की adjacency list क्या है, टू और थ्री। टू की adjacency list क्या है, वन और फोर। थ्री की adjacency list क्या है, वन और थ्री, सॉरी वन और फोर, वन और फोर, और फोर की adjacency list है टू और थ्री। ठीक है, सबसे पहले adjacency list हमारे पास होनी चाहिए। Now we BFS, in BFS what we have to do, सबसे पहले तो हमें जो डेटा स्ट्रक्चर एक और यूज करना होता है Breadth First Search traversal करने के लिए, उस डेटा स्ट्रक्चर को बोलते हैं queue. ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है, उस डेटा स्ट्रक्चर को बोलते हैं queue. You have to use the queue. Queue क्यों यूज करनी है हमें, बेसिकली इसलिए यूज करनी है कि जो Breadth First Search होता है वो क्या करता है, वो हमारा एक तरह से लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल करता है जो कि ट्री में होता है। अगर आपको लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल नहीं पता तो कोई इशू नहीं है। हम क्या करेंगे, हम बेसिकली एक एक वर्टेक्स को उठाते हैं और हम उनको तब तक ट्रेवर्स करते रहते हैं जब तक उनकी adjacency list की सारी वर्टेक्स ट्रेवर्स नहीं हो। तो basically we are doing the breadth first search, मतलब हमें पहले ब्रेथ, पहले ब्रेथ में जाना है हमें, उसके बाद हमें नीचे की तरफ आना है। डेप्थ फर्स्ट सर्च में नीचे की तरफ आते हैं, Breadth First Search में साइड जाते हैं। ठीक है, जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, डेप्थ में नीचे की तरफ आओ, ब्रेथ में साइड में जाओ। तो उसी का मदद करते हुए हमें, उसी की हेल्प लेते हुए हमें इस Breadth First Search को प्रोसेस करना है। कैसे करेंगे उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हम सबसे पहले अपनी रूट वर्टेक्स, रूट वर्टेक्स जो कि है भाई वन वर्टेक्स, उसको हम लेते हैं और धीरे धीरे हम प्रोसेस करेंगे। और साथ ही साथ हम क्या करना है दोस्तों, एक हमें एक एरे भी लेना है। ठीक है, जितने नंबर ऑफ टोटल आपके नंबर ऑफ वर्टेक्स है, टोटल फोर वर्टेक्स है, तो फोर साइज का आपके पास एक बेसिकली एरे होगा जिसको हम बोलेंगे दोस्तों विजिटेड एरे, ठीक है दोस्तों, हम उसको बोलेंगे विजिटेड एरे। और वो विजिटेड एरे क्या करेगा, वो विजिटेड एरे अपने अंदर सबसे पहले फॉल्स स्टोर करके रखेगा। फॉल्स का मतलब है कि कोई भी नोड अभी तक till now not a single node is visited, ठीक है, ये हमें बोला है कोई भी नोड विजिटेड नहीं है, और आगे अगर कोई विजिटेड होगी ना तो मैं अपने अंदर उसको मार्क कर लूँगा ताकि आपको इन फ्यूचर आपको देखना हो कि क्या भाई ये नोड को मैं पहले ही प्रोसेस कर चुका हूँ या नहीं, तो उसको आप मेरी बेसिकली मेरे एरे की मदद से आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम अपना ट्रेवर्सल स्टार्ट करते हैं, हमने सब कुछ अपनी तैयारी कर ली है। तो सबसे पहले रूट वर्टेक्स जो कि वन वर्टेक्स है उसको लो, ठीक है। और सबसे पहले अपने यहाँ पर इस जगह पर मैं BFS जो है मेरा आएगा उसको मैं यहाँ पर लिखना शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले मेरी नोड आई वन, उसके बाद वन की एडजेसेंसी नोड क्या है टू। तो सबसे पहले वन को जब आपने प्रोसेस करा तो आपको क्या करना है, you have to mark it as true, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया queue डेटा स्ट्रक्चर लेना होता है, ठीक है, एक queue डेटा स्ट्रक्चर भी आपको मेंटेन करना होगा। अब वो क्यों करना होगा वो मैं आपको बताऊंगा। तो वन आई नोड और वन की जितनी भी एडजेसेंसी नोड्स है ना, एक चीज आपको नोट और करके रखनी है कि जो कि विजिटेड नहीं है, ठीक है, डबल कोट्स में इस बात को याद रख लो कि नॉट विजिटेड, विजिटेड नहीं होने चाहिए। मतलब एक बार अगर आपने उस नोड को प्रोसेस कर लिया so you can not process process it further, ठीक है। तो अब मैंने देखा टू नोड मेरी विजिटेड नहीं है, so put it into the queue, ठीक है, put it into the queue. और queue में पुट करने से पहले देखो जो मैंने रूट वर्टेक्स यहाँ पर अभी बोल दिया था ना कि वन को मैं प्रोसेस करूंगा, तो मैं क्या करूंगा अपनी queue में सबसे पहले जब मैं queue अपने डिक्लेयर करूंगा सबसे पहले वन को स्टोर करा दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैं अपनी queue के टॉप को फैच करना शुरू करूंगा, ठीक है। तो टॉप में क्या है वन, तो मैंने वन को प्रोसेस कर लिया है। अब मेरे वन की एडजेसेंसी जो भी विजिटेड नहीं है उनको मैं queue के अंदर डालना शुरू करूंगा, ठीक है। तो मैंने अपने queue में डाली टू और queue में डाली थ्री, ठीक है। और उसके बाद अब मैं क्या करूंगा, जब मेरी इसकी टू वन की सारी वर्टेक्स जो है मेरी प्रोसेस हो चुकी है, तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं अपनी queue से उन नोड को जो भी टॉप एलिमेंट है, जैसे आपको queue का पता है कि queue जो वर्क करता है वो बेसिकली फीफो सिस्टम पे वर्क करता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो नोड पहले गई है वही पहले नोड प्रोसेस होकर आएगी। तो सबसे पहले अब नेक्स्ट नोड कौन सी हमारी queue से निकल कर आएगी, वो आएगी टू, ठीक है। तो अब मेरी जो Breadth First Search होगा वो आएगा टू, ठीक है। अब टू आ गया, अब टू को मैं क्या करूंगा, टू मेरा विजिटेड तो नहीं है तो मैं उसको विजिट कर दूंगा, और टू से मेरी जो भी एडजेसेंसी वर्टिसेस हैं उनको मैं अपनी queue के अंदर पुश करना शुरू करूंगा। So one node it is already visited, तो मैं अपनी queue में प्रोसेस नहीं करूंगा क्योंकि वो ऑलरेडी प्रोसेस्ड है, ठीक है। ये भी चीज याद रखना, वरना आप इनफाइनाइट रिकर्जन में फंस जाएंगे, ठीक है। इनफाइनाइटली आप उस चीज को प्रोसेस करते रहेंगे, इनफाइनाइट लूप में फंस जाएंगे, सॉरी रिकर्जन नहीं, इनफाइनाइट लूप में फंस जाएंगे।
अब क्या बात करेंगे हम, वन प्रोसेस्ड है, कोई दिक्कत नहीं है, फोर, फोर जो है वो प्रोसेस नहीं है, so I will put it into my queue, ठीक है, queue में पुट कर दूंगा। अब मेरी टू की सारी एडजेसेंसी नोड कंप्लीट हो गई। सो अब मैं अपनी queue में से नोड को निकालूंगा जो कि है मेरी थ्री, थ्री को मैं रखूंगा, थ्री को मैं विजिटेड कर दूंगा। थ्री के एडजेसेंसी कौन सी है, वन जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, फोर जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, ठीक है, सॉरी फोर ऑलरेडी विजिटेड नहीं है, ठीक है, तो फोर मेरी विजिटेड नहीं है तो मैं फोर को दोबारा स्टोर करा दूंगा। अब भले ये स्टोर हो रहा है बट प्रोसेस इसको हमें नहीं करना है, ठीक है। तो थ्री के बाद आ, मेरे थ्री के सारे एडजेसेंसी नोड्स जो हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। So I will fetch my front node, ठीक है, और फ्रंट नोड को मैं फोर में स्टोर, जो फोर है मेरी करूंगा और इसको मैं विजिटेड मार्क कर दूंगा। अब मेरी फोर से कौन कौन सी एडजेसेंसी है, टू जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, थ्री जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, और उसके बाद आ, मैं अपनी प्रोसेसिंग खत्म करूंगा। उसके बाद मैं अगली बार दोबारा जब फोर को फोर को लूंगा तो वो मेरी ऑलरेडी मेरी विजिटेड होगी, so I will not process it further, ठीक है। तो जैसे ही आप queue से निकाल रहे हैं नोड को तो आप चेक करेंगे कि क्या वो ऑलरेडी विजिटेड है, तो उसको आप बेसिकली प्रोसेस नहीं करेंगे। So breadth first search of this graph will be one two three four, ठीक है, वन टू थ्री फोर। अब बात करते हैं कि बेसिकली एक टिपिकल ग्राफ के ऊपर, ठीक है, थोड़ा एक टिपिकल ग्राफ ले लेते हैं ताकि आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग और क्लियर हो, ठीक है। ये ग्राफ ले लेते हैं सिंपल सा। अब इसकी आ, हम सबसे पहले तो adjacency matrix बनाते हैं। वन कनेक्टेड है टू से, वन कनेक्टेड है थ्री से, टू कनेक्टेड है वन से, फोर से और फाइव से, थ्री कनेक्टेड है वन से, फोर कनेक्टेड है टू से और फाइव कनेक्टेड है टू से, ठीक है। और सब साथ ही साथ हम एक विजिटेड एरे भी बनाएंगे, अपना विजिटेड एरे बनाएंगे वन टू थ्री फोर और फाइव, और जो कि इनिशियली हमारे पास स्टोर करके रखेंगे फॉल्स फॉल्स, और उसके बाद एक queue डेटा स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखना है हमें, queue डेटा स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखना है, और जिसमें मेरी रूट नोड होगी, ठीक है, वन होगी। अब वन को मैंने queue से पुश पॉप आउट करा, वन को मैंने पॉप आउट करा, ये मैं अपना BFS लिख रहा हूँ, ठीक है, ये मैं अपना BFS लिख रहा हूँ। वन को मैंने पॉप आउट करा, वन से एडजेसेंसी आपको प्रोसेस करना है, ठीक है, टू को पुश करो, थ्री को पुश करो और वन को यहाँ पर ट्रू मार्क कर दो, विच इज ऑलरेडी विजिटेड, ठीक है। टू और थ्री को मैंने पुश कर दिया। अब मैं टू को प्रोसेस करूंगा और टू से जितने भी होंगे उनको विजिटेड कर दूंगा। वन तो ऑलरेडी विजिटेड है तो उसको प्रोसेस मत करो, फोर को डाल दो, फाइव को डाल दूँ, ठीक है, फाइव को डाल दिया। और उसके बाद अब मैं क्या करूँगा, अब मेरी जब क्यू के सारे टू के सारे हो गए तो मैं थ्री को पॉप आउट करूँगा और और टू को मैंने यहाँ पर ट्रू नहीं मेंशन करा था। उसके बाद थ्री जब आएगा तो मैं थ्री को ट्रू कर दूंगा और उसके बाद थ्री के सारे एडजेसेंसी जो कि वन है जो कि ऑलरेडी विजिटेड है तो I will not I will discard it further. और उसके बाद थ्री के सारे जब कंप्लीट हो चुके होंगे तो फिर मैं फोर को, जो मेरी top of the front of the queue होगा, फोर को मैं पॉप आउट करूंगा और फोर को मैं यहाँ पर ट्रू मार्क कर दूंगा, विजिटेड मार्क कर दूंगा। और फोर का जो एडजेसेंसी वर्टेक्स है वो टू है जो कि ऑलरेडी विजिटेड है, तो जो कि ऑलरेडी विजिटेड है तो मैं उसको कुछ भी फर्दर प्रोसेस नहीं करूंगा। और उसके बाद फिर मैं देखूंगा फाइव आएगा मेरे top of the front of the queue, तो मैं फाइव को पॉप आउट करूंगा और फाइव को मैं ट्रू मार्क कर दूंगा। फाइव से मेरी कौन सी वर्टेक्स कनेक्टेड है जो कि ट्रू टू कनेक्टेड है विच इज ऑलरेडी प्रोसेस। तो this is my breadth first search of the of this graph. तो आप देख सकते हैं वन, वन से मैं गया टू पर, फिर वन से मैं टू से आगे नहीं बढ़ा, मैं डेप्थ में नहीं गया, मैं वन की सारी एडजेसेंसी को प्रोसेस करा, मैंने जितनी भी एडजेसेंट नोड है वन की उनको सबको प्रोसेस करा। साथ ही साथ फिर मैं जब मेरी वन की सब खत्म हो गई तो फिर मैं टू पर गया, फिर टू की मैंने सबको प्रोसेस करा, सॉरी पहले मैं मैंने थ्री को प्रोसेस कर लिया, अ, नहीं ठीक है, वन की मैंने सबको प्रोसेस करा, वन टू और थ्री। उसके बाद फिर मैंने टू की सारी नोड को प्रोसेस करा जो कि मेरी फोर और फाइव। उसके बाद मैं थ्री की सारी नोड को प्रोसेस करा जो कि वन है, बट वन मेरी ऑलरेडी प्रोसेस है, तो मैंने ब्रेथ में, ब्रेथ में बेसिकली इसको ट्रेवर्स करा, ना कि डेप्थ में, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। So let's move on to the code of this problem और समझते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। और कोड पढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि ग्राफ के अंदर सारी नोड आपस में कनेक्टेड हो, ठीक है। इट कुड बी पॉसिबल कि आपकी ये वन टू थ्री फोर कनेक्टेड है और ये फाइव और लेट से एक और एग्जांपल ले लेते हैं सिक्स, ठीक है, फाइव और सिक्स, तो ये एक कंपोनेंट है आपका और ये एक कंपोनेंट है, बट ये पूरा दोनों मिलकर component number one component number two ये दोनों मिलकर एक ग्राफ बना रहे हैं। बट हम ये बोल सकते हैं कि this particular graph contain two components. Components क्या होते हैं? Those nodes which are connected to each other in a way कि हम किसी भी एक नोड से किसी भी दूसरी नोड तक पहुंच सकें, तो वो नोड्स जो होती हैं, जो वर्टिसेस होती हैं, उनको हम कंपोनेंट बोलते हैं। और एक ग्राफ के अंदर मल्टीपल कंपोनेंट्स हो सकती हैं, ठीक है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट भी याद रखना है, ये आगे जाके फाइंड नंबर ऑफ कंपोनेंट्स और आगे की problem like find islands, flood fill algorithms, उन सब में ये चीज़ का यूज होता है, ठीक है। तो this was all about breadth first search. तो let's move on to the code और देखते हैं इसका कोड किस तरीके से होगा। तो as you can see on the screen, जो हमने पिछला ग्राफ का बेसिकली कोड यूज़ करा था to build and to print the graph, उसी का हमने यूज़ करते हुए करा है। सबसे पहले हमने विजिटेड एरे एक डिक्लेयर कर दिया है और जिसको हम new boolean v plus one से बेसिकली इनिशियलाइज कर रहे हैं और जब भी हमारा BFS कॉल होता है तो हम उसमें एरे में फॉल्स फिल कर देते हैं। BFS प्रिंट कराना है हमें, तो सबसे पहले तो हमने वन से लेकर सारी वर्टेक्स के लिए BFS को कॉल कराई, BFS यूटिल को बेसिकली कॉल कराए और हमने आई पास कराए और आई जो वर्क करेगा वो as a source vertex work करेगा। तो बेसिकली हमने ये करा क्यों है, ये हमने उसलिए करा है जो हमने बताया था आपको कि एक ग्राफ में मल्टीपल कंपोनेंट हो सकते हैं। Like in the given example जो मैंने आपको एग्जांपल दिया था उसमें वन टू थ्री फोर आपस में कनेक्टेड थे और फाइव और सिक्स आपस में अलग कंपोनेंट थे, ठीक है, बिल्कुल अलग कंपोनेंट थे, आपस में कनेक्ट नहीं थे। तो वन से अगर आप सोर्स वर्टेक्स मानकर ट्रेवर्स करना शुरू करेंगे तो वन टू थ्री फोर तक ट्रेवर्स करेंगे, फाइव और सिक्स को कभी ट्रेवर्स नहीं कर पाएंगे। So for that purpose we are calling the BFS util for each and every vertex. और यहाँ पर हम एक काम और कर सकते हैं कि हम uh, ये चेक कर लें कि वो वर्टेक्स ऑलरेडी विजिटेड ना हो। अगर वो ऑलरेडी विजिटेड है दैट मीन्स कि वो किसी कंपोनेंट में ऑलरेडी आ चुकी है, so you no need to apply BFS again on that, ठीक है। और BFS यूटिल का काम क्या है, हमने सबसे पहले queue डेटा स्ट्रक्चर का यूज करा है। As queue is a interface so we have to need its implementation too, so we use the linked list class for the implementation of queue. और हमने queue में ऐड करा है the source vertex which is given, और जब तक queue एम्प्टी नहीं होती हम queue को पोल कर रहे हैं, जो भी queue की फ्रंट में होगा उसको हम ले रहे हैं, और अगर वो विजिटेड है so no need to do anything, continue, just continue, क्योंकि वो ऑलरेडी प्रोसेस्ड है। और अगर वो ऑलरेडी प्रोसेस नहीं है so you have to print that, उसको विजिटेड मार्क करो और queue में उसको ऐड कर दो, उसकी जितनी भी adjacency add all adjacency dot get v, मतलब उसके जितने भी एडजेसेंस वर्टेक्स हैं उन सबको queue के अंदर ऐड कर दो। तो हमने जब जावा का जो प्री डिफाइंड फंक्शन है उसका यूज़ करा है ऐड ऑल, आप चाहें तो ट्रेवर्स कर कर उसके adjacency matrix में वो भी ऐड कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम विद दैट। उसके बाद हमने ग्राफ बनाया और उसके बाद BFS कॉल करी है उसके लिए। तो as you can see one जो हमारा ग्राफ है, तो अगर वन से स्टार्ट करेंगे हम, वन से पहले हम टू पे जाएंगे, फिर थ्री पे जाएंगे क्योंकि हमें Breadth First Search करनी है, और उसके बाद टू के एडजेसेंसी नोड में जाएंगे जो कि है थ्री, जो कि ऑलरेडी प्रोसेस्ड है। उसके बाद हम फोर को जाएंगे और फोर को हम प्रिंट करा देंगे। उसके बाद हम थ्री पे जाएंगे और थ्री के एडजेसेंसी नोड वन जो कि ऑलरेडी प्रोसेस्ड है। उसके बाद हम फोर पे जाएंगे और फोर में कोई भी एडजेसेंसी नोड नहीं है। So V F S of this algorithm is one two of this graph is one two three four. तो आई होप आपको BFS का कंसेप्ट समझ में आया होगा। अगली वीडियो में हम बात करेंगे DFS, डेप्थ फर्स्ट सर्च की। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट में जो बताइए अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आई हो, मैं इसको सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।